आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Transcriptional level, processing level, transport of mRNA from nucleus to cytoplasm, translational level. Which of the following level includes in regulation of gene expression? पूछा गया है कि ये चारों जो लेवल दिए गए हैं उनमें से कौन से ऐसे हैं जो कि रेगुलेट करते हैं जीन एक्सप्रेशन को। तो जीन एक्सप्रेशन को हम लोग किस तरीके से जानते हैं, तो हम लोग इसको कंक्लूड करते हैं एज सेंट्रल डॉगमा। अब सेंट्रल डॉगमा क्या होता है? तो सेंट्रल डॉगमा जो है इसमें कहा गया है कि डीएनए जो है वो पहले रेप्लिकेट करता है, फिर ये ट्रांसफ़र होके बनता है m-RNA और फिर ट्रांसफ़र होके बनता है प्रोटीन। और पहला प्रोसेस जो होता है वो होता है रेप्लिकेशन का। फिर ये जब m-RNA बनता है तो उस प्रोसेस को कहा जाता है ट्रांसक्रिप्शन, और m-RNA से जब प्रोटीन बनता है तब होता है ट्रांसलेशन का प्रोसेस। तो इन सारे चीज़ों में या फिर प्रोसेस में क्या एक सेम रहता है? तो सेम चीज़ जो रहता है वो होता है जीन, यानी ट्रांसफ़र ऑफ जेनेटिक एक्सप्रेशन। तो चलिए देखते हैं यहाँ पे क्या-क्या गिवन है। तो पहला है ट्रांसक्रिप्शनल लेवल। तो ट्रांसक्रिप्शनल लेवल ऐसा लेवल है जहाँ पे रेप्लिकेशन के बाद जो डीएनए बनता है वो ट्रांसफ़र होके या फिर मोर, अ, मॉडिफाई होके m-RNA में कन्वर्ट होता है, जिसको बनाने में हेल्प करते हैं राइबोसोम्स। और यहीं से क्या होता है कि ट्रांसक्रिप्शनल लेवल पूरा होता है। उसके बाद आता है प्रोसेसिंग लेवल। जो m-RNA बन के आता है वो इमैच्योर m-RNA होता है। उसको मैच्योर करने के लिए उसके अंदर प्रेजेंट रहता है एक्सॉन्स और इंट्रॉन्स। और जब मैच्योर बनाना होता है इस m-RNA को, ताकि ये m-RNA जो है वो बाद में प्रोटीन बन सके ट्रांसलेशन में, जो कि टेक प्लेस करता है cytoplasm में। और बाकी जो m-RNA प्रोसेसिंग है ये यहाँ तक का न्यूक्लियस का प्रोसेस है। तो जब m-RNA जो है वो मैच्योर बन के ट्रांसफ़र होता है cytoplasm में, तब उनके अंदर के इंट्रॉन्स को क्या करता है, किया जाता है, खा लिया जाता है, और जो एक्सॉन्स प्रेजेंट होते हैं उनको ज्वाइन कर दिया जाता है। और इसी को कहते हैं प्रोसेसिंग लेवल, जहाँ पे मैच्योर m-RNA जो है वो प्रोड्यूस होके कहा जाता है cytoplasm में। नेक्स्ट पार्ट होता है transport of mRNA from nucleus to cytoplasm. अब जो मैच्योर m-RNA प्रोड्यूस हुआ और ये जो मैच्योर होने का प्रोसेस था उसको कहते हैं स्प्लाइसिंग। और ये जो मैच्योरेशन का प्रोसेस हुआ, स्प्लाइसिंग हुआ, cutting the introns and joining of exons, फिर ये m-RNA जाके पहुंचता है cytoplasm में। और जब cytoplasm में पहुंचता है तो उसके पहले उसके सामने की तरफ एक कैप लगाया जाता है जो कि एक मिथाइल कैप, कैप होता है, और पीछे पॉलीएडिनाइल टेल लगाया जाता है जो कि ए ए ए ए सीक्वेंस के होते हैं, ताकि ये जो m-RNA है वो बीच में टूट ना जाए या फिर डैमेज ना हो जाए। ये लगाया जाता है 5 मिथाइल कैप।
और यही m-RNA जब जाता है cytoplasm में तब प्रोसेसिंग होके फिर प्रोटीन्स बनते हैं और इस प्रोसेसिंग को कहा जाता है ट्रांसलेशन लेवल, जहाँ पे हमारे प्रोटीन्स बन के सामने आते हैं। इसलिए ये सारे जो यहाँ पे स्टेप्स दिए गए हैं ये सारे ही जेनेटिक एक्सप्रेशन को रिवील करते हैं, जो कि यूकैरियोट के प्राइम इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं। इसीलिए सारे स्टेप्स जो हैं वो करेक्ट हो जाएंगे। और इसी हिसाब से अगर हम लोग देखें तो थर्ड ऑप्शन जो इसमें बोला गया है 1 2 3 4 वो बिल्कुल करेक्ट हो जाता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।